जब आप किसे से प्यार करते हो तो कितना भी टाइम गुजर जाए उस प्यार में कोई भी फरक नहीं पढ़ने वाला हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी हना मिजू की एक जापनीस रोमेंटिक मूवी है इस मूवी में एक कबल लॉंग डिस्टंस रिलेशन्शिप रखना चाहता है एक बहुत दी ब्यूटिफुल और हैपी एंडिंग के साथ मूवी है तो इसे अंतक जरूर देखिएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हो गर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा कवरेंट भी कर दीजेए तो इस चैनल को सपोर्ट मिलता है बिना किसी तरीके एकस्पलेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी में कैरेक्टर इसका नामे से एक कैनेडा में ट्रैवल कर रही है इसी के बस में एक छोटी सी लटकी थी उसे पूछती है तुम कहा जा रही हो से कहती है कि मैं लाइट हाउस दिखने के लिए जा रही हूँ जहाँ पर मैं बिलॉंग करती हूँ इसके बाद ये मुवी एक फ्लैजबैक में स्टार्ट होती है मुवी का और एक मेंन कैरेक्टर कोहाई को हम सी के पास देख सकते है वहाँ पर अपने फ्रेंड्स अपने फादर के साथ वो काम कर रहा था उसका एक फ्रेंड है जिसका नाम है तमोसू उसे एक लड़की बहुत ही पसन आई थी जो लड़की उसे पसन आई है वो बहुत ही स्टैंडर्स से हाई स्कूल में जाती है उसे नहीं लगता कि वो लेड़की उसमें इंटरस्टेड होगी है उसका फ्रेंड उसे समझाता है कि वो कौन सी स्कूल में जाती है इसे को भी फरक नहीं पड़ता इसी टाइम पिरेड में यंग से भी हम देखते हैं जो स्कूल जानी के लिए आज लेट हो चुकी है वो जल्दी से ट्रें में आई और वहाँ कोहाई भी था कोहाई उसे फर्स टाइम देखकर ही उसमें बहुत इंटरस्टेड हो जाता है अचानक से ट्रें रुख गई टीसी आकर कहता है कि हमने एक डियर को हिट किया है ट्रें फिर से स्टार्ट होने में ज़रा वक्त लगेगा इतना टाइम से रुख नहीं सकती थी उसके आज एक्जाम थी वो जल्दी से ट्रें से बहार उता जाती है और कोहाय भी उसके पीछे-पीछे आता है दस्ते से एक बस गुजर रही थी उसने उसे हाथ देने की कोशिश की पर वो रुकी नहीं कोहाय भी उसके पीछे-पीछे आया था उसे पुछता है क्या तुमें बहुत ही जल्दी है वो गहती है कि आज मेरी एक्जाम है, कोहाई की भी आज एक्जाम है, ये दोनों फिर फिल के पास जो एक घर है वहाँ पहुचते हैं, इस घर में कोई भी नहीं था, पर से घर के बाहर एक कार देखती है, वो कोहाई से गहती है, शायद इसका ओनर फार में काम कर रहा है, उसे जल से जल स्कूल पहुशना है इस गाड़ी को बोरो करने के लिए को है पहले मना कर रहा था पर से की वज़े से मान जाता है बैचारी के बाद टेंबररी लाइसंस है से इससे ट्राइब करना नहीं आता तो यह ज़े से गाड़ी रस्ते के नीचे से चली जाती है इसके बाद पुलिस को बुलाया गया से और कोहाई के पैरेंट्स को उन्होंने यह सब इनफर्म किया कोहाई के फादर उसे घर ले आकर बहुत मारते हैं से को एक्च्वल में आज का एक्जाम देखकर टोक्यो जाना था उसे उस कॉलेज में जाने के लिए उसका स्कूल रिकमेंड करने वाला था जो इंसिडेंट हुआ उसके वज़े से उसके टीचर उसे बहुत डाटते हैं कहते हैं कि तुम्हें अब हम रिकमेंड नहीं करेंगे तुम अपनी स्टडिस पर फोकस करो जिस लड़के के साथ तुम थी वो एक फिशर्मान का बैटा है ऐसे किसी भी लड़के के स भूमा मत करो शाम में जब से का स्कुल खतम हुआ तब उससे मिलने के लिए कोहाय आया हुआ था से उसे इग्नौर कर रही थी कोहाय पूछता है कि तुम ज़े इग्नौर क्यों कर रही हो यह बात सुनकर वो रोने लग गए जो भी हुआ इस सब के वारे में कोहाय को बताती आज कोहाय भी सस्पेंड हुआ था पर उसे उतना ज्यादा फरक नहीं पड़ा उसे स्कूल से ज्यादा फिशिंग करना ही अच्छा लगता है वो से से कहता है कि एक्जाम देने के लिए तुम्हारे पास और एक चांस है तुम फिर से प्रिपेर होकर वो दे सकती हो से कहती है क तुम्हें कॉलेज के लिए टोक्यो क्यों जाना है अगर तुम यही रही तो इससे कुछ भी जादा फरक नहीं पड़ेगा से डिटर्माइंड है कि कॉलेज के लिए वो टोक्यो ही जाने वाली है रात में से घर के पेड़ के सामने आई वहाँ उसने कुछ डिसाइड किया इसके बाद नेक्सटे जब कोहाई अपने फ्रेंड्स के साथ स्टेशन पर था वही से भी थी हमने मूवी में देखा कि तमासो को कोई लेड़ की पसन आ गई थी यहां में पता चलता है कि वो से ही थी से फिर कोहाई को नोटिस करकर उसके बात करने के लिए तो मासो यह दे पढ़ाई करूंगे कोहाई वी से को उसके लिए कवर करने के लिए थैंक्यू कहता है से अपने एक्जाम में अच्छे से प्रिपेर कर पाया इसलिए उसने उसे एक बुक भी दिया वो जब अपने फ्रेंड के साथ यह बुक पढ़ती है तो इस पर बहुत अस्ति है क्योंक है इसलिए मैं भी सीटी में एक पार्ट टाइम जॉब ले लूँगा इससे वो ट्रेंड में टाइन स्पेंड कर पाएंगे यह दोनों फिर हर दिन ट्रेंड से घराते वक्त बहुत ही अच्छा सा टाइन स्पेंड करते हैं एक दिन कोहाई से को एक लाइट हाउस पर लेकर कोहाई के भी सारी चोट थी तो से निए इसके बारे में उससे पूछा उसने कहा कि मेरे फादर ने मुझे मारा था पुर्ण में कोहाई और से को जब पुलिस ने पकड़ लिया था तो उसके फादर ने उसे बहुत मारा था, कोहाय कहता है जब भी मेरे फादर मुझे मारते है मैं यही आजाता हूँ से यह थी है कि मैं तुम से जेलस हूँ से पाथ साल की थी तब ही उसके फादर गुजर गए थे उसके फादर ने कभी उसे डाटा भी नहीं था यहाँ का जो नजारा है इसे को बहुत अच्छा लगा उपर थन लग रही थी तो कोहय उसके हाथ लेता है और इन्हें वाम करता है ये दोनों पास आ गए और इन्होंने एक दूसरे को किस भी कर लिया रात में से अपने घर के सामने के पेड़ के पास आते है यहाँ पर वो जब छोटी थी तो उसकी और उसके फादर की मेमेरी थी इस प्लान को उसके फादर नहीं लगाय था फादर छोटे से को कहे रहे थे कि इससे एक बहुत ही अच्छा सा पेड़ आएगा वंडर करता हो कि तब तुमारा एज क्या होगा फादर कहते है यह जब पेड़ बड़ा हो जाएगा तब शायद में तुमारे पास नहीं रहूं पर हमेशा तुम पर में नजर रखूंगा तुमारा में खैल रखूंगा सेका बर्थ ही कैनेडा में हुआ था वहाँ की एक ब्यूटिफुल सी फोटो वो कोहाई को दिखाती है वो जब बहुत ही छोटी थी तो उसकी फैमिली वहाँ जाया करती थी पर अब उसे उस प्लेस के बारे में ज़्यादा कुछ भी याद नहीं है वो लाइफ में कभी न कभी वहाँ जाना चाहती है कोहाई भी इसमें इंट्रेस्टेड है कहता है जहाँ तुम्हारा बर्थ हुआ वो प्लेस मुझे भी देखना है यह उसे बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है एक दिन कोहाई जब काम पर था तो जारा टेंशन में था वो अपने फ्रेंड को कहता है कभी कभी मुझे लगता है कि से अपनी एक्जाम में फेल हो जाए अगर वो फेल होगी तो हमेशा मेरे साथ ही रहेगी उसका व्रेंड इस पर बहुत असता है इसके बाद से की एक यूनिट टेस थी जिसमें उसने अच्छा सा परफॉर्म नहीं किया कि वो बहुत ही टेंशन में आगे जब वो कोहाई के साथ ट्रेन में थी तब ही भी पढ़ ही रही थी कोहाई उससे कहता है कि जब हम साथ होते प्लीज बढ़ा मत करो से उस पर नाराज हो जाती है कहती है अगर मैं पढ़ूंगी नहीं तो फेल हो जाओंगी कोहाई भी नाराज हो गया गयता है कि अगर मैं तुम्हें डिस्टाप करता हूँ तो कल से तुम्हारे साथ नहीं आओंगा स्टेशन आने पर वो ट्रेन से उतर कर आगे जाता है कि उसके पीछे पीछे से भी उतर ही जाती है से कोहाई से गहती है कि उसके एकसाम के बारे में वो भी बहुत सारी चीज़े सोच रही थी अगर वो फेल हो गई तो कोहाई के साथ रहे पाएगी इसके बाद उसने रियलाइज किया जब से वो छोटी थी तब से एक ही चीज चाती थी कि वो टोक्यो जाकर सीख पाया उसके लिए बहुत ही इंपोर्डन्ट है और किसी भी चीज के लिए वो सेटल नहीं करना चाते कोहाई भी उसके बात समझ लेता है इसके बात कुछ टाइम गुजर चुका है एक दिन से कोहाई के पास आये बहुत ही खुश थी उससे कहते है मुझे लगा था कि इंपोसिबल है और उसने एक्जाम क्रैक कर लिया है फिर से थोड़े दिन गुजर चुके है और आज से टोक्यो जाने वाली है कोहाई को बहुत ही बुरा लग रहा था इसलिए उसे गुटबाई कहने के लिए उसके साथ वो एरपोर्ट नहीं जा सकता था उसके फ्रेंड उसे समझाने की कोशिश करते है पर वो मानता नहीं इसके बाद से उसकी मदर की फ्रेंड के साथ एरपोर्ट जा रही थी मदर की फ्रेंड का नाम कैची है कैची कहता है मैंने तुम्हारी मदर को भी इसी तरीके से एरपोर्ट छोड़ा था वो तुम्हारे फादर के पीछे वीचे एक अलग कंट्री में गई थी से को पता है कैची उसकी मदर से प्यार करता था इसके बारे मैं उससे पूछती है कैची कहता है मैं उससे बहुत प्यार करता था पर कभी बोल नहीं पाया जब मैं उसे एरपोर्ट छोड़ने के लिए जा रहा था मुझे लगा कि ये मेरा लास्ट चांस है जो भी है ये मुझे बोल देना चाहिए पर दबी भी मैं बोल नहीं पाया कैची की ये रिक्रेट देखकर से गाड़ी रोकने के लिए के लिए कहती है ये सी के पास थे और कोहाय की बोट उसे दिख रही थी वो उसे दूर से ही आवाज लगाती है कोहाय और इसके फ्रेंज ने एक पोस्टर बनवाय हुआ था इसमें लिखा था कि तुम अपना 100% देना चिलाती है ये में जल्दी वापस आऊंगे ये दोनों फिर एक दूसरे को गुड़बाय कहकर जुदा हो जाते हैं टोक्यो में से के कॉलेज में एक इवेंट था यह आवर हम हमारा और एक में क्यारेक्टर देख सकते है उसका नाव है जुनी जी जुनी जी सोशल टॉपिक्स पर अपनी फोटोगराफी करता है इस एवेंट में से उसकी फोटोगराफी देखती है जुनी जी कहता है तुम भी इस काम के लिए volunteer कर सकती हो से कहती है मुझे यह सब करने के लिए मेरे पास time और बैसे यह दोनों नहीं है उससे कहता है मैं तुम्हें पार्ट टाइम जॉब दिलवा सकता हो पर यह रात का जॉब है यह सुनकर से को ज़रा गलत लगा और वहाँ से ओ चली गई थोड़े दिनों बात कोहाई को से का first letter मिलता है बहुत ही excited था से ने अपने टेलीफोन का नमबर इसमें भेजा था तो उसे ओ कॉल करता है से कहती है कि ओ घर को बहुत मिस करती है कोहाई उसका मजाग लेता है कहता है तुम्हें तो ये place पसंद भी नहीं है इन दोनों को एक दूसरे से बात करकर बहुत अच्छा लगा एक दिन से का रात में भी class था यहावर उसे जुनीची पढ़ा रहा था अब वो realize करती है कि जुनीची रात में काम करने के बारे में बता रहा था तो यही teaching का हो काम था ये दोनों फिर बात करते है से ने जुनीची का बहुत सारा work देखा तो कहती है इसमें बहुत सारे बच्चों की फोटोस है जुनीची मजा करता है क्योंकि मेरा दिल बच्चों की तरह साफ है इस पर से बहुत अस्ती है इसके बाद जुनीची के recommendation से से ने भी part-time teaching का job करना start कर दिया वो भी छोटे बच्चों को पढ़ाने लग गए कोहाय रात में से को call करने की कोशिश करता था और वो काम पर थी तो उसका call उठाने ही बादी थी से इस summer घर आने वाली थी इस part-time job की वज़े से घर नहीं आ पाती इन सब चीजों की वज़े से कोहाय ज़रा अपसेट था उसका काम में भी मन नहीं लग रहा था जहाँ पर वो काम करता है वही पर सब जगाँ पर नज़र रगने का काम रिच्चु को करती है एक्चुल में कोहाय को like करने लग गए है वो कोहाय के friend से बूछती है इसके साथ हुआ क्या है जो भी सब हुआ कोहाय का friend उसे बता देता है रिच्चु को को लगता है कि से कोहाय को सिर्फ ignore कर रही है वहाँ उसका कोई और boyfriend हो गया होगा एक दिन कोहाई को काम करते करते चोट आ गए अस्पिटल में गया तो से की मदर से मिला से की मदर वही पर नर्स है वो कोहाई को पहचान लेती है उसे पुछती है तुम्में और से में अब रिलेशन्शिप कैसी है वो समर में आने वाली थी पर अब नहीं आएगी उसे सला देखती है कि तुम्हें उसे जाकर मिल आना चाहिए अगर ऐसा ही जलता रहा तो उसे और कोई उड़ा कर लेकर जाएगा मदर भी जाती थी इसे फिर से घर वापस आए कोई फिर डिसाड करता है और डारे लिटो क्यों आ जाता है वो से का वेट कर रहा था पसे जुनी जी के साथ घर आ रही थी वो दोनों हसते हसते एक दुसरे का मजाग लेते लेते आ रहे थे कोई को लगा कि इन दोनों में अब वो बहुत ही sad हो गया से भी कोहाई को नोटिस करतीया उसे राद में डिनर करने कि लिए एक अच्छे से रेस्टोराइन में लेकर आतीया वो उसे पूछती है अमसे तुम नाराज हो तुमसे मिलने के लिए मैंने बहुत सारा वेट किया है कोहाई कहता है मैंने भी बहुत वेट किया है वो सिफिर गुसा आ गया वहां से वो जा रहा था जादे जादे उसका एक आत्मी को धक्का लग गया इस fight में कोहे ने इस fight में कोहे ने से की लिए गिफ लाया था ज़रा सा तूट जाता है कोहाय उस आदमे को बहुत मारता है वो खुद भी ज़रा हर्ट हो गया था तो उसे उसे घर लेकर आती है उसका वो सही से फर्स टेड करती है दोनों फिर करीब आ गए सुबा होने पर कोहाय अपना गिफ्ट फिक्स करता है जब से टोक्यो आ रही थी लास्ट टाइम जब उन्होंने गुडबाई किया था कोहाय जिस बोट में था यह वही बोट का रिप्लिका है इस बोट में यह भी लिका है यह तुम तुमारा बेंस्ट करना से को एक गिफ्ट बहुत ही अच्छा लगा वो कोहाय से पुछती है कि अगर हम एक दूसरे से दूर रहे तो क्या हमारी रिलेशन्शिप में कोई डिफ्रेंस आएगा कोहाय कहता है ऐसा कुछ भी होने नहीं वाला कोहाय फिर से से मिलकर वहाँ से चला जाता है इसके बाद कुछ टाइम गुजर चुका है से को अब अपनी डिकरी मिल चुकी है वो अलग-अलग फर्मस में जाकर जॉब के लिए अपलाई करती है उसे कहीं भी अच्छे से जॉब की ओफर नहीं मिलती वो इस वज़े से बहुत ही सैड थी उसे फिर से वहाँ जुनी जी मिला वो उसे कहती है कि मैं इतनी सारी मेहनत ली मेरे घर से दूर मैं पढ़ने के लिए आई और फिर भी मुझे सही से जॉब ओफर नहीं मिली वो वंडर करती है कि अब वो कर क्या रही है जुनी जी कहता है कि मैं खुद क्या कर रहा हूँ इसके बारे में भी मुझे कुछ भी आईडिया नहीं है वो अपनी फोटोग्राफी से वर्ल में कुछ चेंज लाना चाहता है इन चीज़ों को अच्छिव करने के लिए अब वो न्यू यॉक जाने वाला है वो से को समझाता है एक अच्छी जॉप अच्छिव कर लेना यही जिन्दगी नहीं होती लाइफ में तुम एक्चुल में क्या करना चाहती हो यह तुमें फॉलो करना चाहिए इसके बाद हम देखते है कोहाई के फादर उससे बात कर रहे है उन्होंने अपना बिजनेस कंटिन्यू करने के लिए बहुत सारा लोन लिया था वो इस लोन को पे नहीं कर पाए इस वज़े से उन्हें उनकी बोट सेल करनी पड़ेगी कोहाई का हमेशा से सपना था कि वो एक अच्छा फिशर्मैन बन पाए पर अब यह पॉसिबल नहीं हो पाएगा रात में उसे एक को कॉल लगाता है कहता है शायद मुझे मेरा ड्रिम छोड़ देना चाहिए मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ क्या मैं तुमारे पास आका रह सकता हूँ वहाँ पर मैं कोई ना कोई जॉब तो ढूंडी लूँगा से खुद बेचारी बहुत ही ज़दा टेंशन में थी उसे यहाँ कही भी जॉब नहीं मिल रहा था वो उससे कहती है कि मुझे इस बात पर सोचना पड़ेगा जल से जल में तुम्हें तुम्हारा आंसर दे दूँगे इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कोहाई अपने फादर के साथ लास्ट टाइम फिशिंग करने के लिए जा रहा था उसके फादर उसे कहते है यह मुझे पता है तुम बजपन से अच्छा फिशर्मैन बनना था वो बहुत ही सौरी है कि अब उन्हें बोट सेल करने पड़ेगे उससे कहते हैं कि अगर तुम चाहते हो तो कभी भी इस ड्रीम पर गिव अप मत करो अचानक से बारी स्टार्ट हो गए इस बोट को कंट्रोल करने के लिए कोहाई जरा बीजी हो गया अचानक से उसके फादर को हार्ट अटेक आ गया उनकी डेथ हो गए फादर के घुज़र जाने के बाद फैमिली की सब रिस्पोंसिबिलिटीज कोहाई पर आ गई है वो सेह को कौल करता है कहता है अब मैं आ नहीं पाऊंगा उसकी जो भी सब रिस्पोंसिबिलिटीज है इसे वो ओनर करेगा तुमारे जो भी सब ड्रीम्स है यह तुम पुरे करो अब सेह और कोहाई एक तुछरे से मिल नहीं सकते तो वो बहुत ही सैड था एक दिन वो अपने फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट करा था यहाँ पर रिस्पों को भी थी वो बहुत ही दुखी था तो उसमें बहुत सारी पीली जहावर यह सब थे यह रिस्पों का ही शौप था कोहाई बहुत ही ड्रंग था तो यही वो रात में सो जाता है थोड़े टाइम में वो अपनी नीन से जग गया इरिस्पों को अब उसे अपनी दिल की बात बताने वाली थी पर बोल नहीं पाई कोहाई बहुत ही हर्ट था तो उसे पकड़ लेता है उसके साथ इंटिमेट हो जाता है अब मुवे में और कुछ टाइम गुजर चुका है से अब अपना करियर बनाने के लिए नियू यॉक आ चुकी है से को एक अच्छा सा जॉब मिल गया है वहाँ पर एक दिन उसे जुनी जी मिलने के लिए आता है जुनी जी भी से के ओविस में काम करता था उसने इसे को जॉब दिलवाने में मदद की थी वो और भी अच्छी फोटोग्राफी करने के लिए कमबोडिया गया हुआ था अब वो वापस आ गया है तो से उसे देखकर बहुत ही एकसाइटेड है वो जुनी जी के लिए बहुत ही अच्छा सा खाना बनाती है वो कहता है बहुत दिनों बात मुझे प्रॉपर खाना मिला है वो नोटिस करता है और से से कहता है तुम फिर से हसना सीख गई हो लास्ट टाइम मैंने तुमें जब देखा था उससे अब तुम में बहुत ही ज़ादा इंप्रॉमेंट है ये दोनों फिर रात में खुमते खुमते रिवर के पास आए जुनी जी कहता है जब 9-11 हुआ तो मेरे आख के सामने हुआ था जो भी चल रहा था इसमें मुझे लगा कि मुझे इसमें कुछ डिफरेंस करना चाहिए इसलिए जुनी इची अव वार में जाकर वहाँ के बच्चों की फोटोज लेता है उसे लगता है कि दुनिया में कितनी भी चीज़ी गलत क्यों न हो जाए पर बच्चों के आखों में जो इनोसंस होता है वह हमेशा वैसे का वैसा ही रहेगा अपनी फोटोग्राफी से इस वर्ल्ड में वो कुछ अच्छा मैसेज देना चाहता है वो से इसे कहता है मैं तुम्हें देखना चाहता था इसलिए डेंजर लेकर मैं तुमसे यहाँ मिलने के लिए आया हो उसने यहाँ confess किया कि हो हमेशा उससे like करता था उससे शादी करने के लिए उससे propose भी कर लेता है इसके बाद हम देखते हैं कि से अपने एक friend की शादी में आई हुई थी उसके friend की waiting कोहाय के friend के साथ ही हो रही है इसका मतलब है उससे यहाँ कोहाय भी दिखता है यहाँ में पता चलता है कोहाय और रिच्सू को इन दोनों ने शादी कर लिए कोहाय और से जब बात करते है तो कोहाय कहता है कि उसके wife बहुत ही अच्छी है उसका family का बहुत ही अच्छा सा खैल रखती है यहाँ पर से ने नोटिस किया कोहाय बहुत सारा drink करता है पूरी wedding में कोहाय और से एक दूसरे के साथ ही थे यह रिच्सू को को अच्छा ने लगा घर आकर से कोहाय ने उसे जो gift दिया था इसे देख रही थे अब एक दिन से और कोहाय यह light house के पास मिले वो कोहाय का gift उसे फिर से वापस कर देती है वो कहती है कि शायद मैं जापान फिर से कभी ना हूँ उसे अब जो job मिली है यह बहुत ही अच्छी है और वही नियॉयोक में वो sitter होना चाहती है वो कोहाय से कहती है कि अब मेरी भी शादी होने वाली है आज वो कोहाय से last time मिली उसे बात कर पाए तो उसे अच्छा लगा कोहाय फिर से को घर ड्रॉप कर देता है अब ये last time मिल रहे है तो एक दूसरे के पास भागते भागते आते है गले लगा लेते है ये दोनों रो रहे थे से ये दिये कि प्लीज हमेशा खुश रहना कोहाय रात में ज़रा लेट वापस आया रिट्सु को उस पर बहुत ही नाराज हो गए उसे पता चल गया था यो सेल से मिलने के लिए गया हुआ था वो कहती है कि हमारा बिजनेस सही से चल नहीं रहा हमें शायद सब को सेल करना पड़ेगा और आज रात तुम कहा गए थे इस पर इनका बहुत बड़ा जगड़ा हो जाता है रिट्सु को उसे छोड़ कर चली जाती है अब कोहाय का बिजनेस बैंकरप्ट हो चुका है अब उसकी मदर और सिस्टर एक रिलेट्विस के पास जाकर रहने वाले है वो बहुत ही अकेला पड़ गया टीवी पर हमें फिर न्यूज दिखाय जाती है जहां में पता चलता है यह जुनी की डेथ हो गई उसका काम करते करते हैं उसे किसी ने मार डाला इसके बाद एक दो साल कुजर चुके है अब से भी सही से न्यूज यॉक में सेटल हो गई है जुनी जी के सब वर्क का एक दिन एक्जिबिशन लगा से इसमें उसका जो भी मैसेश था यह सब को से बताती है से की मदर भी उसे विजिट करने के लिए आई हुई थी वो से से कहती है यह जुनी ची बहुत ही स्पेशल होगा तुमने अब अपने लिए बहुत ही अच्छी से लाइब क्रियेट कर ली है फिर भी अगर तुम चाहो तो हमेशा मेरे पास आकर रह सकती हो जैसे के हम पता है किसे जहाँ पर उसका बर्थ होा था यानि की कैनेडा वहाँ जाकर विजिट करना चाहती थी मूवी के फर्स में भी वह यह विजिट कर रही थी अब वो वहाँ बहुत चुकी है वहाँ पर कुछ मुमेंट बिता कर अपने फादर को याद करती है इसके बाद जब वो घर जा रही थी तो कोहाँ ने उसे जो बोट दी थी यही बोट वो एक कैफे में नोटिस करती है इस कैफे के उनर के पास जाकर उसे इंक्वाइर उसने किया यह उनर कहता है कि एक आदमे अपना सप्लाइज लेने के लिए जापान से हमेशा आया करता है वही यह बोट छोड़ कर गया है शायद वो आज भी आया हुआ है यह सुनकर से जल्दी से शोर तक पहुचिया कोहाई की शिप आ की चली गई थी उसे आवाज देने की कोशिश करती है पर वो सुन नहीं पाता इसके बाद से फिर से जापान आ गए से की मदर का फ्रेंड जिसका नाम था केजी जो मदर को बहुत ही लाइक करता था उसने अब फाइनली प्रोपोस कर दिया से की मदर और केजी इन दोनोंने शादी कर ली है से इनने देखकर बहुत ही खुश होती है एक दिन से अपने फ्रेंड्स के साथ लंच करती है उनसे पूछती है कोहाई कैसा है या उसे पता जलता है कोहाई की वाइफ उसे छोड़ कर चली गई है कोहाई का और एक फ्रेंड था जो एक्चुल में रिच्सुको को बहुत ही पहले से लाइक करता था रिच्सुको कोहाई से प्यार करती थी इसलिए उसने उसे जाने दिया अब रिच्सुको सिंगल है तो उसे जाकर वो अप्रोच करता है इस बार इज्सू को उसके साथ डेट पर जाने के लिए मान जाती है एक सीन में से अपनी मदर के साथ फादर के पेड़ के नीचे बेटी हुई थी उसकी मदर कहती है तुम्हारे फादर ने बनने से पहले मुझे कहा कि हम दोनों ने बहुत ही अच्छी लाइफ स्पेंड की थैंक्यू लास्त तक मेरे साथ रहने के लिए मुझे से जेसी ब्यूटिफुल डॉटर देने के लिए वो हाई फेशिंग के लिए बाहर गया था तो उसे इस बार भी उसे मिल नहीं पाई अब इसके बाद एक साल बीच चुका है से ने अब रियलाइस किया है वो जो भी चाहती थी उसे अच्छे जॉब लगे है वो एक अच्छा करियर बना पाए यसा वो नहीं चाहती थी अब वो सिर्फ खुश रहना चाहती है इस साल में वो फिर से घर आ चुकी है वहाँ के छोड़े छोड़े बच्चों को अब वो टीच करती है कोहाई फाइनली अपनी फीशिंग की टूर से वापस आया वो से के पास आता है ये दोनों एक दूसरे को देखकर ब्यूटिफुल से स्माइल करते है इनके लाइफ में बहुत सारी प्रॉलम्स आई अलग-अलग रास्ते पर ये चले गए कुछ हालात थे जिनकी वज़े से मिल नहीं पाए अब फाइनली ये एक दूसरे के साथ है इसी ब्यूटिफुल मुमेंट पर इस मुवी का एंड हो जाता है आज के वीडियो हम यही कतम करते है अगर आप को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफिशन आइकोन ता पर आएं मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नए मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखें